हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आज की इस मॉर्निंग न्यूज़ में मैं आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट खबरें लेकर आया हूं। सबसे पहले जो MCD PRT का फाइनल रिजल्ट आया उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। इसके बाद और इंपॉर्टेंट खबर है कि आज कोर्ट में सुनवाई होने वाली है, क्या मैटर होंगे तो उन पर भी डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले कल मैंने एक क्वेश्चन दिया था कि सम्राट अशोक किस वंश के थे, तो वो मौर्य वंश के थे। उस पर जो टॉप फाइव कमेंट आए हैं, आंसर आए हैं, वो मैं एक बार बता देता हूं। सबसे पहले विभोर गुप्ता, कविराज तनु, इन्होंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है। अनिल कुमार, राजेश मीना और रितेश कुमार। इसके बाद जो आज का क्वेश्चन है, आईने अकबरी के लेखक कौन है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आईने अकबरी के लेखक कौन है? तो साथियों अभी हम बात करते हैं MCD PRT सोलह बटा सत्रह एक बटे अठारह, तो वो फाइनल रिजल्ट आ चुका है। तो जिन साथियों का इसमें सिलेक्शन हुआ है सभी को शुभकामनाएं। और अभी हम बात करते हैं रिजल्ट को कैसे चेक किया जाए। तो रिजल्ट के लिए साथियों आपको क्या करना है, जो डीएसएसबी की वेबसाइट है उस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको पीडीएफ मिल जाएगी और पीडीएफ डाउनलोड करके आप सीधा चेक कर सकते हैं कि आपका इसमें नंबर है या नहीं है। जो रिजेक्ट हुए हैं उनका भी रीजन बता रखा है कि हाँ इस वजह से रिजेक्ट हुए हैं, तो आप बड़े आराम से देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद साथियों हम बात करते हैं, आज कोर्ट में सुनवाई है उनतीस मार्च। हालांकि जो MCD PRT का जो रिजल्ट आया है बहुत जल्दी आ गया, क्योंकि जिस हिसाब से बात चल रही थी कि रिजल्ट लेट हो सकता है, उस हिसाब से रिजल्ट जल्दी है। तो एक अच्छी बात है जिन साथियों का सिलेक्शन हुआ है उनके लिए। तो अभी हम बात करते हैं जो कोर्ट में सुनवाई है, तो सुनवाई किन मुद्दों पे होगी। सबसे पहले तो डीएसएसबी को अपना पक्ष रखना होगा, बचाव पक्ष काफी जो केसेस हैं उनके लिए। और इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, डीएसएसबी ने टाइम मांगा था कि उनतीस मार्च तक हम हमें टाइम दीजिए, हमारे काफ़ी रिजल्ट रहते हैं, हम उनको जल्दी दे देंगे। तो उन पर डीएसएसबी अपना पक्ष रखेगा कि हाँ इस कारण से रिजल्ट लेट हुए हैं, या हमें इतना टाइम और दीजिए, या इस इस टाइप की जो चीज़ें होंगी उन पर डीएसएसबी जवाब देगा। इसके बाद साथियों आज एक और सुनवाई होने वाली है, दस हजार पाँच सौ इक्यानवे न्यू वैकेंसीज है। अशोक अग्रवाल सर ने जैसा कि कोर्ट में अपील करी थी कि दस हजार पाँच सौ इक्यानवे वैकेंसीज है वो सात अप्रैल तक निकाली जाएं।
तो उन पर भी डीएसएसबी जो कोर्ट है उसका फैसला आना है। हालांकि जो एक फैसला आएगा 99% जो आएगा वो कैंडिडेट्स के पक्ष में आएगा, मतलब वैकेंसीज आपको जल्दी ही देखने को मिल सकती हैं। इसका रीजन क्या है? क्योंकि दिल्ली के अंदर अभी भी काफ़ी शिक्षकों की कमी है, तो जल्द से जल्द इन वैकेंसीज को पूरा किया जाएगा। तो और देखते हैं क्या अपडेट मिलती है, और आप जुड़े रहें क्योंकि जो भी अपडेट मिलेगी आपको सबसे पहले बता दिया जाएगा। तो साथियों देखते हैं, उम्मीद यही है कि जो दस हज़ार पाँच सौ इक्यानवे न्यू वैकेंसीज हैं वो जल्द से जल्द निकले। अगर एडवर्टाइजमेंट वो सात अप्रैल तक भी करते हैं, हो सकता है कि डीएसएसबी पंद्रह बीस दिन का टाइम और मांग ले, क्योंकि देखो सात दिन में एडजस्ट करना सारी चीज़ें हो सकता है थोड़ा टफ भी हो, लेकिन ये कि हाँ वैकेंसीज आपको बहुत जल्दी देखने को मिलेंगी। और आज कोर्ट में क्या होता है वो सारी चीज़ें आपको सबसे पहले इस चैनल पर बता दी जाएगी। तो साथियों आप अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए। Good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।